साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. योगी जी के रामराज्य की राजधानी Lucknow के नगर निगम में सदन की बैठक के दौरान भारी हंगामा हुआ। हंगामा भ्रष्टाचार को लेकर के था। बीजेपी के एक दलित पार्षद राम नरेश रावत ने नगर आयुक्त पर पैकेज लेने के आरोप लगाए तो नगर आयुक्त हत्ते से उखड़ गए, बोले I will kill you. सदन में बैठक के दौरान बोले मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। मेयर सुषमा खर्कवाल जो ब्राह्मण समाज से आती हैं, उन्होंने अपने पार्षद का बचाव करने की बजाय बोली पुलिस बुलवा करके इसको बाहर निकालो, ये पार्षद खुद भ्रष्टाचारी है, मैं इसकी जांच करवाऊंगी। अब इस पूरे मामले में कोई बीजेपी पार्षद राम नरेश रावत को सही ठहरा रहा है तो दूसरा पक्ष कह रहा है कि IAS इंद्रजीत सिंह जो नगर आयुक्त हैं वो बेहद ईमानदार हैं, इसलिए जब उनकी ईमानदारी पर चोट पहुंची तो वो भड़क उठे। तीसरा पक्ष बीजेपी की ही मेयर सुषमा खर्कवाल का है कि आखिर वो अपने ही पार्षद पर एक कंपनी पर सवाल उठाए जाने को लेकर के इतना क्यों भड़क गई कि उन्होंने पुलिस बुलाने की धमकी से लेकर के पार्षद को कहा धक्के मार करके बाहर निकाल दो और उनकी जांच करवाने की भी बात कही। इस पूरे प्रकरण में असली मुद्दा भ्रष्टाचार है, जिसको पीछे छोड़ करके हंगामे की खबर को बढ़ा चढ़ा करके पेश किया जा रहा है। अगर पार्षद का यह कहना कि कहीं नगर आयुक्त और मेयर ने पैकेज लेकर के एक ऐसी कंपनी रैमकी को Lucknow शहर के कूड़ा प्रबंधन और साफ सफाई का ठेका दिया है जो कंपनी बैकलिस्ट और डिफॉल्टर हो चुकी थी, बीजेपी के पार्षद ने यही सवाल नगर आयुक्त से पूछ लिया था कि ऐसी कंपनी को ठेका देने के पीछे कहीं कोई ऑफर तो नहीं है, लेकिन नगर आयुक्त भड़क गए। सवाल यह उठता है कि नगर आयुक्त अगर ईमानदार हैं तो ऐसी कंपनी को ठेका दिलाने के पीछे कहीं सुषमा खर्कवाल या बीजेपी के अन्य नेताओं का दबाव तो नहीं है, क्योंकि सुषमा खर्कवाल भी अपने पार्षद की बजाय कंपनी के समर्थन में खड़ी दिखाई दे रही थी। अब पूरे मामले को विस्तार से समझ लीजिए। वैसे ये विवाद अचानक से खड़ा नहीं हुआ, बल्कि विपक्षी पार्षदों समेत बीजेपी के पार्षद भी लगातार इस बात का विरोध दर्ज करा रहे थे कि बिना उनकी सहमति के रैमकी इन्वायरो इंजीनियर्स लिमिटेड जैसी कंपनी को करोड़ों का ठेका क्यों दे दिया गया, जबकि बीजेपी पार्षदों ने पांच दिन पहले ही आरोप लगाया था, जिसमें बीजेपी पार्षद अरुण तिवारी, राजेश सिंह गब्बर, प्रमोद सिंह राजन जैसे पार्षद शामिल थे। उन्होंने बताया था कि जब महापौर के साथ वो हैदराबाद गए थे तो यही कंपनी हैदराबाद नगर निगम में भी कूड़ा प्रबंधन का काम संभालती थी, उस समय हैदराबाद की मेयर ने कहा था वो कंपनी के काम से संतुष्ट नहीं है, तो फिर इस कंपनी को काम क्यों सौंपा जा रहा है। जब इस बात को लेकर के सुषमा खर्कवाल से सवाल किए गए कि आपके पार्षद इस कंपनी पर क्यों भड़के हुए हैं, तो सुषमा खर्कवाल ने एक झूठ बोला। उन्होंने कहा, हैदराबाद की महापौर विदेश से आकर मेयर बनी, वह जनता के द्वारा चुनी गई मेयर नहीं है, उन्हें पार्षदों ने मेयर चुना है, उन्हें ज्यादा जानकारी नहीं है। कंपनी का काम ठीक मिला था। हैदराबाद में कंपनी का काम देखने वाले किसी भाजपा पार्षद ने काम खराब की बात नहीं कही, विपक्षी पार्षदों ने सदन में बात कही। जबकि जितने बीजेपी पार्षदों के नाम मैंने लिए, उन्होंने स्पष्ट तौर पर बताया कि हैदराबाद की मेयर पहले ही बता चुकी थी कि इस कंपनी का काम ठीक नहीं है। जब रैमकी कंपनी के बारे में मैं गूगल पर सर्च कर रहा था तो यही कंपनी छत्तीसगढ़ में भी काम कर रही है। वहां भी इस पर यही आरोप लगे थे कि कूड़े का वजन बढ़ाने के लिए मिट्टी को शामिल कर लिया जाता था। दरअसल इस कंपनी को कूड़ा उठाने में प्रति टन वजन के हिसाब से भुगतान होता है। अगर कूड़े की जगह मिट्टी का वजन तौलवा दिया जाएगा तो हर दिन हजारों लाखों रुपए की गड़बड़ी है, यानी कि साल में करोड़ों रुपए का घपला। यही कंपनी मध्य प्रदेश में भी काम करती है, वहां भी इस पर इसी तरह के आरोप लगे थे। तो सवाल उठना लाजमी है, जिस कंपनी पर Lucknow के बाहर तो छोड़िए, Lucknow के ही पार्षद खुद बार बार सवाल उठा रहे हैं, उस कंपनी को न सिर्फ आप ठेका दे देते हैं, बल्कि सदन में यह भी बताते हैं कि ई वाहन खरीदने का ठेका भी कंपनी के पास ही रहेगा। तो सवाल उठता है कि अगर नगर आयुक्त बेहद ईमानदार हैं तो इस खेल में भ्रष्टाचार कौन है? जब मेयर बीजेपी के ही पार्षद पर भ्रष्टाचारी होने का आरोप लगाती हैं तो सवाल उठता है कि जब मेयर को पता था तो महज इस कंपनी पर सवाल उठाने पर भड़क क्यों रही हैं? अगर पता है पार्षद भ्रष्टाचारी है तो उसकी जांच करवा लेनी चाहिए थी। कुल मिलाकर के इस खेल में कौन सही है कौन गलत ये तो मैं नहीं कह सकता, मगर सदन के अंदर पार्षद अगर कुछ आरोप लगा रहे हैं तो उसको गंभीरता से लिया जाना चाहिए था। नगर आयुक्त कितने भी ईमानदार हों, लेकिन एक लोक सेवक के तहत उनका ये आचरण कतई उचित नहीं माना जा सकता। और उसमें भी ये धमकी देना I will kill you, वो भी सदन के अंदर, और मेयर के कहने ही क्या अपने पार्षद की बात सुनने की बजाय कह रही हैं तुम खुद भ्रष्टाचारी हो तो इसको धक्के दे करके बाहर निकाल दो। बहरहाल इस रामराज्य में भ्रष्टाचार की शिकायत करेगा कौन? बीजेपी के दलित पार्षद ने हिम्मत की, उस पार्षद को चारों तरफ से धमका करके यह बता दिया गया कि तुम बीजेपी के पार्षद जरूर हो, लेकिन यह मत भूलो कि तुम दलित हो, इसलिए तुम बीजेपी में तो हो सकते हो लेकिन सत्ता में होने की गलतफहमी मत पालना। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।